इस छोटी से वीडियो में आज मैं आपको एक ऐसे हाई क्वालिटी के फूड बताने वाला हूँ जिसको अगर आप वर्काउट से पहले खा लेते हो तो 40-50 मिनिट तक तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा आपके अंदर इतनी भरपूर एनरजी और आग उठ जाए लेना है और साथ में आपको लेने है भीगे हुए चना एक मुठी या आधी मुठी जो देशी चना होता है शे बात कर रहा हूं हूं साथ में आपको लेने हैं पांच बदाम और एक लेना है आपको गुड़ का गचग जो कि सर्द्यों में आपको किसी भी दुकान से मिल जाएगा और दो लेनी है आपको अंजीर पस एक बार दोबारा से रिपीट करते हुँ जितने भी चीजे मैं आपको बताई ये वरकाउट इसको जब आप खाते हो इनके अंदर इतनी इतनी अच्छी इतनी हाई क्वाल्टी के एनरजी होती है कि जब आप वरकाउट करोगे फिर जिम करोगे तो आपको थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे करके आपको ये चीजे एनरजी देती है और आप जो देखते हो ना कि आपने 50 चास पूशप लगाए या फिर आपने एक सेट लगाए और फिर आप ठकने शुडू हो जाते हो आपके साथ वो नहीं होगा बिल्कुल भी मतलब की मैं छोटी ही चीज गयना चाहता हूं मानलो हम हमने टार्गेट रखा कि हम पांच सेट लगाएंगे एक हर सेक्सराइज के हम लेकिन जैसे हम एक सेट या दो सेट लगाते तो हमारी मसल्स तूट जाती है और हमारा दुबारा वो एक्सराइज लगाने का मन नहीं होता तो इन चीजों को खाने से जो मैंने आपको बताई ये तनी हाई लेवल की एनरजी आपको मिलेगी सबसे पहली पॉइंट तो जो म प्रेषाली चीज होती है निकी वर्काउट से पहले जब थोड़ा खोड़ा बढ़होltar शुरू हो जाएगा और जब टेस्टोष्रों से यह सब यह मैं शुल्ट चांजिबभ हुए बढ़ाना जया अर जब को बताया है उतना उतना ही खाना है क्योंकि वर्काउट से एक घंटे पहले लेना है क्योंकि ज्यादा भार ही नहीं करना है अपने पेट को थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में सब चीज आपको लेनी है दो अंजीर और चार ऐसे ही 20-30 मुंपलिया ले सकते हो नहीं तो गु करो धन्यवाज जहिर जय भारत